तो प्यारे बच्चों नमस्कार। कक्षा 10 विज्ञान में जो चैप्टर नंबर 14 है उसके नोट्स भी हमने ऑलरेडी तैयार कर लिए हैं और आज के इस वीडियो में मैं आपको कक्षा 10 विज्ञान का जो चैप्टर नंबर 14 है आपके ऊर्जा के स्रोत, तो ऊर्जा के स्रोत इसका जो पार्ट नंबर 1 है वो इस वीडियो में हम अच्छी तरह से डिस्कस करने वाले हैं। और ये आपके नोट्स हैं तो इन नोट्स को आप साथ साथ में लिख भी सकते हैं या इन नोट्स को आप परचेज भी कर सकते हैं। अब ये नोट्स आपको परचेज कैसे करने हैं तो इसकी पूरी जो डिटेल है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ जाकर आप ये नोट्स हैं वो परचेज कर सकते हैं। और ऐसे शानदार नोट्स आपको कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेंगे। ओके, तो ये कंप्लीट नोट्स हैं। और इसके अलावा मैंने पूरी बुक यानी Science की जो कंप्लीट जो बुक है जिसके जितने भी चैप्टर्स हैं उन सारे चैप्टर के नोट्स हैं वो मैंने ऐसे ही करवा रखे हैं। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो उन वीडियोज़ का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां जाकर वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। और वीडियो को आपको पूरा देखना है। तो सबसे पहले इसमें आपके ऊर्जा है यानी एनर्जी। अब ऊर्जा जो टॉपिक है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो ऊर्जा या एनर्जी इसकी क्या डेफिनेशन आपको एग्जाम में लिख कर आनी है, किस प्रकार से और किस इसका जो मात्रक है वो क्या होता है, तो पूरी जो डिटेल है ऊर्जा से रिलेटेड वो सारी बातें हम करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले देखिए ऊर्जा यानी किसी वस्तु द्वारा कार्य करने की जो क्षमता है, कार्य करने की जो दर है, उसको हम क्या कहते हैं, ऊर्जा कहते हैं यानी एनर्जी कहते हैं। ओके, यानी किसी वस्तु द्वारा कार्य करने की जो क्षमता है, जो दर है, उसको हम क्या कहते हैं, ऊर्जा कहते हैं। और ऊर्जा के विविध रूप होते हैं, ऊर्जा के विविध रूप होते हैं और ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में बदला जा सकता है। यानी ऊर्जा है जो एनर्जी है उसको हम एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरित कर सकते हैं, उसको बदल सकते हैं। और उसके बाद में यहाँ पर लिखा हुआ है नोट। तो ऊर्जा का जो मात्रक होता है, ऊर्जा का जो यूनिट होता है वो क्या होता है, जूल होता है, जिसको हम जे से दर्शाते हैं। ओके, तो आपको यही बातें हैं वो ध्यान रखनी है कि ऊर्जा की परिभाषा क्या होती है, ऊर्जा का मात्रक क्या होता है। तो ऊर्जा की परिभाषा क्या है कि किसी वस्तु द्वारा कार्य करने की जो क्षमता है, जो दर है, उसको हम क्या कहते हैं, ऊर्जा। और ऊर्जा के विविध रूप होते हैं, ऊर्जा को हम एक रूप से दूसरे रूप में बदल सकते हैं। उसके बाद में ऊर्जा का मात्रक क्या होता है, तो ऊर्जा का मात्रक वो जूल होता है और उसको हम जे से दर्शाते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके कि ऊर्जा का उत्तम स्रोत। तो ऊर्जा का उत्तम स्रोत किसे कहते हैं, ये क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आ सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि ऊर्जा का उत्तम स्रोत किसे कहा गया है। तो ऊर्जा का उत्तम स्रोत वह स्रोत है जिसमें निम्नलिखित गुण पाए जाते हैं। यानी ऊर्जा का उत्तम स्रोत किसे कहते हैं, तो ऊर्जा का उत्तम स्रोत वह स्रोत है जिसमें निम्नलिखित गुण होते हैं। तो पहला गुण है वो क्या आवश्यक है कि जिसके प्रति जिसके प्रति एकांक द्रव्यमान से अधिक ऊर्जा प्राप्त हो सके। और दूसरा गुण क्या है कि जो सरलता से उपलब्ध हो सके।
और तीसरा गुण है कि जिसका भंडारण आसान व परिवहन में आसानी हो। और चार नंबर गुण क्या है कि सस्ता हो। तो ये चार गुण हैं, ये आपको अच्छे से याद करने हैं कि ऊर्जा का उत्तम स्रोत वह स्रोत है जिसमें निम्नलिखित गुण होते हैं, जिसके प्रति एकांक द्रव्यमान से अधिक ऊर्जा प्राप्त हो सके। और दूसरा गुण क्या है कि जो सरलता से उपलब्ध हो सके। और तीसरा गुण क्या है कि जिसका भंडारण आसान और परिवहन में क्या हो, आसानी हो। और चार नंबर गुण क्या है कि जो सस्ता हो। तो ये चार गुण हैं, आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके उत्तम ईंधन। अब उत्तम ईंधन किसे कहते हैं, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए कि उत्तम ईंधन किसे कहा गया है। तो ईंधन के जलाने पर प्रति एकांक द्रव्यमान से अधिक ऊष्मा प्राप्त हो सके, जलने पर उससे कम से कम धुआं उत्पन्न हो सके और आसानी से उपलब्ध हो सके, तो ये उत्तम ईंधन कहलाता है। तो उत्तम ईंधन क्या है कि ईंधन के जलाने पर, जो ईंधन हम जलाते हैं तो ईंधन को जलाने पर प्रति एकांक द्रव्यमान से अधिक ऊष्मा प्राप्त हो सके और जलने पर उसमें कम से कम धुआं उत्पन्न हो सके और आसानी से उपलब्ध हो सके। ओके, तो ये तीन गुणधर्म हैं, ये आपके उत्तम ईंधन के हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके कि ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत। तो ऊर्जा के पारंपरिक जो स्रोत हैं वो कौन-कौन से हैं, तो जिसमें पहला क्या है आपके जीवाश्मी ईंधन, इसको भी हम बहुत ही डिटेल से पढ़ेंगे। और दूसरा है आपके तापीय विद्युत संयंत्र, और तीसरा है आपके जल विद्युत संयंत्र, और उसके बाद में नेक्स्ट है जैव मात्रा या बायोमास, और उसके बाद में है पवन ऊर्जा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको हम बहुत ही डिटेल से पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले आपके क्या है, जीवाश्मी ईंधन है। तो सबसे पहले आपको जीवाश्मी ईंधन है ये हेडिंग लिखना है। ओके, इसको हाईलाइट करना है। और उसके बाद में देखिए जीवाश्मी ईंधन होता क्या है। तो जीवा जीवाश्म से प्राप्त जो भी ईंधन है, जीवाश्म से प्राप्त जो भी ईंधन है, जैसे कोयला है, पेट्रोलियम है, तो ये सब क्या कहलाते हैं, ये जीवाश्म ईंधन कहलाते हैं। तो जीवाश्म से प्राप्त ईंधन को हम क्या कहते हैं, जीवाश्म ईंधन कहते हैं। उदाहरण के लिए हम बात करें तो कोयला और पेट्रोलियम, तो कोयला और पेट्रोलियम क्या है आपके जीवाश्म ईंधन है और इनको ही हम क्या कहते हैं, जीवाश्म ईंधन कहते हैं। और दूसरा जो विशेषता है इसमें कि लाखों वर्षों में उत्पादन, लाखों वर्षों में उत्पादन, सीमित भंडारण और अनवीकरणीय स्रोत। और उसके बाद में नेक्स्ट है कि भारतवर्ष में विश्व का 6% कोयला भंडार है, जो कि वर्तमान में वर्तमान दर से खर्च करने पर अधिकतम 250 वर्षों तक बने रहेंगे। तो ये सारी जो डिटेल हैं, सारी जो बातें हैं, ये आपको जीवाश्म ईंधन में लिखनी है।
कि जीवाश्म से प्राप्त ईंधन जैसे कोयला है, पेट्रोलियम है, ये क्या कहलाते हैं, जीवाश्म ईंधन कहलाते हैं। और लाखों वर्षों में इसका उत्पादन संभव है और सीमित भंडारण अनवीकरणीय स्रोत माना गया है। और भारतवर्ष में विश्व का छः प्रतिशत जो कोयला है, छः प्रतिशत कोयला भंडार है, जो कि वर्तमान दर से खर्च करने पर अधिकतम 250 वर्षों तक बने रहेंगे। उसके बाद में आपके जीवाश्मी ईंधन की हानियाँ। अब देखिए जीवाश्म ईंधन से कुछ हानियाँ भी होती हैं, तो वो क्या-क्या हानियाँ हैं, तो इसमें पहली हानि क्या होती है आपके जीवाश्म ईंधन से, तो ये आपको अच्छे से ध्यान रखनी है कि पृथ्वी पर जीवाश्मी ईंधन का सीमित भंडार उपलब्ध है। कि जो पृथ्वी है उस पर जीवाश्मी ईंधन का सीमित भंडार उपलब्ध है, अतः हमें इनका संरक्षण आवश्यक है। ओके, और सेकंड हानि क्या है कि जीवाश्मी ईंधन जलाए जाने पर प्रदूषण फैलाते हैं। कि जो जीवाश्मी ईंधन है जैसे कोयला है, पेट्रोलियम है, अगर हम इनको जलाएंगे तो जलाएंगे तो ये प्रदूषण है वो फैलाते हैं। और तीसरी हानि क्या है कि इनके द्वारा अम्लीय वर्षा होती है। तो जो जीवाश्मी ईंधन है उनके द्वारा क्या होती है, एसिड रेन होती है, अम्लीय वर्षा होती है। तो ये तीन हानियाँ इसमें आपको अच्छे से ध्यान रखनी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये आपके। और काफ़ी बार ये बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन भी आ चुका है कि जीवाश्म ईंधन से उत्पन्न होने वाली हानियों को दर्शाइए या हानियों को लिखिए। ओके, तो ये आपको तीन हानियाँ इसकी अच्छे से ध्यान रखनी है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके कि जीवाश्म ईंधन से उत्पन्न जो प्रदूषण है उसको कम करने के क्या उपाय हैं। तो ये क्वेश्चन भी आपके आ सकता है कि जो जीवाश्म ईंधन है उससे उत्पन्न प्रदूषण है उसको किस प्रकार से कम किया जा सकता है, उसके क्या-क्या उपाय हैं, क्या-क्या सुझाव हैं। तो इसमें पहला है कि अधिक पेड़ों को लगाकर, अधिक से अधिक अगर हम पेड़ लगाएंगे तो उससे हम जीवाश्म ईंधन है उससे जो प्रदूषण है उसको हम कर, कम कर सकते हैं। और दूसरा, दूसरा उपाय क्या है कि दहन प्रक्रिया की दक्षता बढ़ाकर। और तीसरा उपाय क्या है कि वाहनों में सीएनजी का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा करके, यानी जो भी वाहन है उनमें सीएनजी का प्रयोग हम ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे, अधिकता में करेंगे, तो उससे भी हम प्रदूषण को कम कर सकते हैं। और चार नंबर है कि कारखानों में ऊंची चिमनियाँ लगाकर, जो कारखाने हैं उनमें हम ऊंची चिमनियाँ लगाकर भी प्रदूषण को क्या कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। तो ये चार उपाय हैं जो आपको अच्छे से याद करने हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके तापीय विद्युत संयंत्र। अब देखिए तापीय विद्युत संयंत्र क्या है। ओके, तो इसमें पहला पॉइंट है आपके कि जीवाश्म ईंधन को जलाकर, जीवाश्म ईंधन को जलाकर तापीय ऊर्जा घरों में ताप विद्युत उत्पन्न की जाती है। कि जो जीवाश्म ईंधन है उनको जलाकर तापीय ऊर्जा घरों में ताप विद्युत उत्पन्न की जाती है।
और दो नंबर पॉइंट है कि कोयले तथा पेट्रोलियम की अपेक्षा विद्युत संचरण अधिक दक्ष होता है, कि कोयला और जो पेट्रोल है उसकी अपेक्षा विद्युत संचरण है वो अधिक दक्ष होता है। और उसके बाद में नेक्स्ट है आपके जल विद्युत संयंत्र। अब देखिए जल विद्युत संयंत्र क्या है, तो जल विद्युत संयंत्र में पहला पॉइंट आपको क्या ध्यान रखना है कि जल विद्युत संयंत्र गिरते हुए जल की स्थितिज ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करते हैं। कि जो जल विद्युत संयंत्र हैं वो गिरते हुए जल की स्थितिज ऊर्जा को किसमें बदलते हैं, किसमें रूपांतरित करते हैं, विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करते हैं। और दूसरा पॉइंट है कि जल विद्युत संयंत्र बांधों से संबंध है क्योंकि जल प्रपातों की संख्या बहुत कम है। कि जो जल विद्युत संयंत्र है वो किससे संबंध रखते हैं, बांध जो है, बांध हैं उनसे संबंध रखते हैं क्योंकि जल प्रपातों की संख्या बहुत ही कम है। और तीन नंबर पॉइंट है आपके जल विद्युत संयंत्र में कि भारत में ऊर्जा की मांग का 25% की पूर्ति जल विद्युत संयंत्रों से की जाती है। कि भारत में ऊर्जा की मांग का 25% जो भाग है वो जल विद्युत संयंत्रों से की जाती है। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है इसमें। और उसके बाद में जल विद्युत संयंत्र हैं तो उनसे क्या क्या लाभ हमें प्राप्त होते हैं। तो पहला लाभ क्या है कि पर्यावरण को कोई हानि नहीं होती, कि जो पर्यावरण है उसको कोई हानि नहीं होती। और दूसरा लाभ क्या है कि जल विद्युत ऊर्जा एक नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत माना गया है, कि जल विद्युत ऊर्जा है, जो जल विद्युत ऊर्जा है वो एक नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत माना गया है। और तीसरा लाभ क्या है कि बांधों के निर्माण से बाढ़ रोकना और सिंचाई करना ये भी एक सुलभ माना गया है, कि जो बांध हैं उनके निर्माण से बाढ़ रोकना और सिंचाई करना ये भी क्या माना गया है कि सुलभ माना गया है। ओके, तो ये तीन लाभ हैं, ये आपको अच्छे से याद करने हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके कि ऊर्जा के पारंपरिक स्रोतों के उपयोग के लिए प्रौद्योगिकी में सुधार। तो ऊर्जा के पारंपरिक स्रोतों के उपयोग के लिए प्रौद्योगिकी है उसमें क्या-क्या सुधार किए गए हैं। तो सबसे पहले है आपके जैव मात्रा और इसका दूसरा नाम होता है आपके बायोमास। ओके, तो जैव मात्रा या बायोमास क्या है, तो कृषि व जंतु अपशिष्ट जिन्हें ईंधन के रूप में उपयोग किया जाता है, कि कृषि व जंतु अपशिष्ट जिन्हें ईंधन के रूप में उपयोग किया जाता है, जैसे लकड़ी, गोबर, सूखे तने, पत्ते आदि, ये सब क्या हैं, ये सब बायोमास हैं, जैव मात्रा हैं। ओके, यानी कृषि से या फिर जंतु अपशिष्ट जिन्हें ईंधन के रूप में हम उपयोग करते हैं, जलाने में उपयोग करते हैं, जैसे लकड़ी हो गई, गोबर हो गया, सूखे तने हो गए, पत्ती हो गई आदि। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट है आपके लकड़ी।
तो देखिए लकड़ी के बारे में आप जानते हैं एक ईंधन है और लकड़ी जैव मात्रा का एक रूप है। लकड़ी है वो एक जैव मात्रा का एक रूप है जिसे लंबे समय से ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है कि लंबे समय से व्यक्ति इनको ईंधन के रूप में प्रयोग करता आ रहा है। ओके, तो लकड़ी है वो जैव मात्रा का क्या एक रूप है जिसे लंबे समय से ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। अब उसके जो लकड़ी है उससे क्या क्या हानियाँ हैं, तो इसमें पहला है कि जलने पर बहुत अधिक धुआं उत्पन्न करती है। कि लकड़ी को अगर हम जलाएंगे तो वो ज़्यादा से ज़्यादा धुआं उत्पन्न करेगी। तो इसमें एक नंबर जो हानि है वो बहुत ही यहाँ पर ये हानि है कि जलने पर ज़्यादा से ज़्यादा धुआं उत्पन्न करना। और दूसरी हानि क्या है कि अधिक उष्मा का न देना, अधिक उष्मा नहीं देती है अगर हम लकड़ी को जलाएंगे। और उसके बाद में है चारकोल। तो देखिए चारकोल क्या होता है कि लकड़ी को वायु की सीमित आपूर्ति में जलाने से उसमें उपस्थित जल तथा वाष्पशील पदार्थ बाहर निकल जाते हैं। कि लकड़ी को वायु की सीमित आपूर्ति में जलाने से उसमें उपस्थित जल और वाष्पशील जो पदार्थ हैं वो बाहर निकल जाते हैं और अवशेष के रूप में चारकोल प्राप्त होता है। और जो अवशेष बचता है उसको ही हम क्या कहते हैं, चारकोल कहते हैं। तो लकड़ी को वायु की सीमित आपूर्ति में जलाने से उसमें उपस्थित जल और वाष्पशील पदार्थ हैं वो बाहर निकल जाते हैं और अवशेष के रूप में चारकोल है वो प्राप्त होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में नेक्स्ट है चारकोल लकड़ी से बेहतर ईंधन है। कि जो चारकोल है वो लकड़ी से बेहतर ईंधन माना गया है। क्यों माना गया है, इसके क्या कारण हैं, तो इसमें दो ही पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं। पहला पॉइंट है कि बिना ज्वाला के कारण जलता है, कि ये बिना ज्वाला के कारण जलता है। और दूसरा है कि अपेक्षाकृत कम धुआं निकलता है। तो ये दो बातें आपको इसमें ध्यान रखनी है। उसके बाद में है बायोगैस। अब देखिए बायोगैस क्या है, तो गोबर फसलों के कटने के पश्चात बचे अवशिष्ट सब्जियों के अवशिष्ट तथा वाहित मल जब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में अपघटित होते हैं तो बायोगैस का निर्माण होता है। कि गोबर फसलों के कटने के पश्चात बचे अवशिष्ट सब्जियों के अवशिष्ट तथा वाहित मल जब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में अपघटित होते हैं तो बायोगैस का निर्माण होता है। और अपघटन के फलस्वरूप मीथेन, CO2 यानी carbon dioxide gas, hydrogen gas और हाइड्रोजन सल्फाइड गैस जैसी गैसें हैं वो उत्पन्न होती हैं। जैव गैस को संपाचित्र के ऊपर बनी टंकी में संचित किया जाता है जिसे पाइपों द्वारा उपयोग के लिए निकाला जाता है। तो ये बायोगैस है जो आपको अच्छे से याद करना है। उसके बाद में है बायोगैस के लाभ। अब देखिए बायोगैस है उसके क्या क्या लाभ है, तो इसमें पहला लाभ है कि जैव गैस एक उत्तम ईंधन है। कि जो जैव गैस है वो एक उत्तम ईंधन है क्योंकि इसमें पिचहत्तर प्रतिशत तक मीथेन गैस होती है।
कि जो जैव गैस है वो एक उत्तम ईंधन माना गया है क्योंकि उसमें पिछहत्तर प्रतिशत मीथेन गैस पाई जाती है। और दूसरा लाभ क्या है बायोगैस का कि धुआं उत्पन्न किए बिना जलती है, कि इसमें धुआं उत्पन्न है वो नहीं होता, ये धुआं उत्पन्न किए बिना ही जलती है। और तीसरा है कि तापन क्षमता का उच्च होना, इसमें तापन क्षमता है वो ज़्यादा ऊंच होती है, ज़्यादा होती है। और चार नंबर लाभ है कि बायोगैस का प्रयोग प्रकाश के स्रोत के रूप में किया जाता है, कि जो बायोगैस है उसका प्रयोग प्रकाश के स्रोत के रूप में किया जाता है। और इसका जो पार्ट नंबर टू है इस चैप्टर का वो जल्दी आपके अपलोड किया जाएगा। और वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें।